Hello students and welcome back to our channel Siraj Shaikh. आज एनपीओ का लेक्चर नंबर टू है, जिसमें हम कवर करेंगे कुछ नए पॉइंट्स ऑफ एनपीओ। तो स्टार्ट करेंगे आज का क्लास। स्टार्ट करते हैं एनपीओ। पिछले लेक्चर के अंदर मैंने आपको स्टेप्स वगैरह सब बता दिया था, बराबर है, जिसमें आपको याद होगा सबसे पहला स्टेप क्या था। सबसे पहला स्टेप था टू फाइंड कैपिटल फंड। याद है कैपिटल फंड फाइंड करने का? तो ये आपका क्वेश्चन है, इसमें हम ढूंढ रहे हैं कैपिटल फंड, कैपिटल फंड। अरे भैया कैपिटल फंड मिल चुका है, हाँ या नहीं? कितना है कैपिटल फंड? Six lakhs eighty thousand. कहां लिखोगे कैपिटल फंड? आपकी लायबिलिटीज है, तो कैपिटल फंड जाएंगे और जाके लिख देंगे लायबिलिटी साइड पे कैपिटल फंड कितना? Six lakhs eighty thousand. Clear है? हाँ, थोड़ा अमाउंट के साथ एडजस्ट करो, प्रेशर है, हाथ बैठते बैठते बैठ जाए। ठीक है, यहां तक पक्का समझा? दूसरा स्टेप क्या था जरा देखो। तो दूसरा स्टेप था कैपिटल फंड फाइंड करने के बाद कॉपी पेस्ट बैलेंस शीट। इस क्वेश्चन में बैलेंस शीट दिया है, तो जैसे दिया है वैसे कॉपी पेस्ट कर दे। कैपिटल फंड तो हो गया, एंट्रेंस फीस है। कॉपी पेस्ट करते समय सिर्फ ये ध्यान में रखना कि जो भी अमाउंट है वो सब किधर कॉपी करने का, इनर कॉलम में। जो भी अमाउंट है किधर कॉपी करने का, इनर कॉलम में। तो भाई एंट्रेंस फीस कितना है, ट्वेंटी थाउजेंड। कॉपी करेंगे कहां पे, लायबिलिटी साइड पे। यहां पे लिख लेता हूं मैं एंट्रेंस फीस कितना है बोलो, ट्वेंटी थाउजेंड। मैं ऐसा लिख रहा हूं बट आप सीधा लिखना, ठीक है, यहां तक पक्का समझा? बढ़ेंगे नेक्स्ट। उसके बाद क्या था, उसके बाद यहां पे तो कुछ नहीं, यहां पे आते असेट साइड पे। असेट साइड पे cash in hand, cash at bank, ये तो बॉयज है एटीट्यूड वाले। ब्रॉट डाउन, सर ऐसा कैसा, आप जरा देखो, आपको यहां पे दिख रहा है to balance brought down, cash और बैंक दिख रहा है, कितना है, पांच हजार, आठ हजार, सेम चीज है, पांच हजार, आठ हजार। इसके पहले, इसके पहले यहां से क्वेश्चन था, फर्स्ट क्वेश्चन, और मैंने बताया बैलेंस ब्रॉट डाउन, अरे नहीं नको नको, क्यों बैलेंस ब्रॉट डाउन, इग्नोर मारने का। क्यों मारने का? क्योंकि जो चीज यहां पे वही सेम चीज वहां पे होता है, मतलब ये बैलेंस ब्रॉट डाउन है, बैलेंस ब्रॉट डाउन मतलब इग्नोर मारना है। समझ में आया क्या? क्योंकि ये ओपनिंग बैलेंस शीट है और हम क्लोजिंग बैलेंस शीट प्रिपेयर करते हैं, तो बैलेंस ब्रॉट डाउन अपने लिए नहीं है, इग्नोर मारना है। उसके बाद है लैब दिया हुआ है, लेबोरेटरी दिया ना पंद्रह हजार, कॉपी पेस्ट करेंगे तो भाई कॉपी पेस्ट करेंगे, असेट साइड पे जाएंगे, असेट साइड पे लिख लेता हूं भाई लैब कितना दिया है, लैब का वैल्यू पचास हजार, अच्छा पंद्रह हजार दिया है, कोई नहीं पंद्रह हजार लिख लेंगे, क्या उसके अंदर फिफ्टीन थाउजेंड।
क्लियर है क्या? अरे समझा। लैब के बाद क्या है देखो जरा, लैब के बाद है बिल्डिंग, कितना है? 6 लाख। सब वैल्यू इनर कॉलम में लिखना है। बिल्डिंग कितना है? 6 लाख। क्लियर है? पक्का समझा? बिल्डिंग के बाद क्या है बताओ? बिल्डिंग के बाद है फर्नीचर, कितना? 40,000। ये भी आपका असेट है, असेट साइड पे फर्नीचर कितना है? फर्नीचर 40,000 इनर कॉलम में लिख लेंगे। क्लियर है? समझ रहा है? उसके बाद क्या है बताओ जरा? बुक्स क्या है आपका? असेट है, असेट साइड पे बुक्स भी लिख लेता हूं। बुक्स कितना है? 20 इनर कॉलम। उसके बाद क्या है? ट्यूशन फीस रिसीवेबल, पूरा एक अमाउंट है 10,000 रुपए, तो भाई tuition fees receivable, tuition fees receivable कितना? 10,000। एनी डाउट? तो आपका पहला स्टेप था कैपिटल फंड, हमने फाइंड कर लिया। दूसरा स्टेप क्या था? कॉपी पेस्ट बैलेंस शीट, वो भी कर लिया। अब तीसरा स्टेप है मार्किंग करना है, कौन सा चीज कौन से अकाउंट में जाएगा। अकाउंट में यहाँ पे एक ही अकाउंट है और बाकी आपके लिए क्या है? बैलेंस शीट है, हाँ या नहीं? चलिए ठीक है, फिर स्टार्ट करते हैं मार्किंग करने के लिए रिसीप्ट पेमेंट में। रिसिप्ट का मतलब क्या बताओ? रिसिप्ट का मतलब पैसा आएगा, रिसिप्ट का मतलब पैसा आएगा। जो पैसा आएगा वो या तो इनकम होगा या तो लायबिलिटीज होगा, इनकम होगा या तो लायबिलिटीज होगा, इनकम होगा या तो लायबिलिटीज होगा, बराबर है कि नहीं? और जो पेमेंट हुआ है वो एक्सपेंस होगा या तो असेट होगा। क्लियर? चलिए फिर मार्किंग कर लेते हैं, देखते हैं कौन सा चीज किधर जाने वाला। सबसे पहला बैलेंस ब्रॉट डाउन, क्या करने का? इग्नोर मारना है। Very good. Tuition fees, tuition fees मिल रहा है मतलब मेरे लिए क्या है? इनकम है। समझ में सर? दो दो साल दिया है, अभी इंपॉर्टेंट नहीं है। ट्यूशन फीस इनकम है, इनकम लिख दिया। क्लियर? उसके बाद क्या है? फाइन कलेक्टेड है, फाइन कलेक्ट किया, ये भी तो इनकम ही होगा भाई, इनकम है, समझा। उसके बाद क्या है? एडमिशन फीस, सर ये भी इनकम है। क्लियर? उसके बाद term fees, sir income. Donation for library, library के लिए डोनेशन दे रहा है, किसी काम के लिए डोनेशन मतलब वो आपका लायबिलिटीज है। वेरी गुड, ये मेरा लायबिलिटीज है, समझा ये। उसके बाद interest on bank deposit, bank में पैसा डिपॉजिट किया, ब्याज मिला, अपने लिए क्या रहेगा? इनकम। मैंने वर्ड बताया था रेवेन्यू, किसी भी चीज का रेवेन्यू मतलब आपका इनकम है, तो ये मेरे लिए क्या बन जाएगा? इनकम। इसमें कुछ भी डाउट? मतलब जितना पैसा मिला सब इनकम, एक को छोड़ के वो आपकी लायबिलिटीज बन गई। पेमेंट साइड पे जाएंगे, सबसे पहला क्या है? सैलरी टू टीचर, क्या रहेगा? Expense. Office salary expense. Books asset. क्यों सर? अभी आपने देखा बुक्स आपके पास था, तो बुक्स आपके लिए क्या है? असेट है। सर ये परचेज विरचेज दिया, वो बाद में देख लेंगे।
प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी क्या है? एक्सपेंस है। एनुअल गैदरिंग खुद ही बोल रहा है एक्सपेंस बोल रहा है ना, expense. Office rent expense, repairs expense, sport expense expense, furniture asset, balance carry down अपना है, असेट है। समझ में आ गया क्या? मार्किंग क्लियर? क्लियर हो गया। तो ये आपका स्टेप नंबर टू था। क्या भाई? मार्किंग करना। मार्किंग करने के बाद क्या करोगे? मार्किंग करने के बाद एडजस्टमेंट रीड करेंगे और जिसके ऊपर एडजस्टमेंट है उसे स्टार मार्क करेंगे। Tuition fees are outstanding for current year rupees five thousand. Adjustment किसके ऊपर है? ट्यूशन फीस के ऊपर। तो भाई ट्यूशन फीस दिख रहा है, क्या करेंगे? स्टार मार्क करेंगे, भाई साहब के ऊपर एडजस्टमेंट है, हाँ या नहीं? तो भाई ट्यूशन फीस तेरे ऊपर एडजस्टमेंट है, स्टार मार्क कर दिया। बात समझ में आया क्या? उसके बाद क्या है जरा चेक कर दे। उसके बाद दिया है, अ, salary to teacher is outstanding. Salary to teacher, भाई सैलरी टू टीचर पहला वाला है, इसको स्टार मार्क करो, एडजस्टमेंट है। बात समझाइए। उसके बाद क्या है जरा चेक कर दे। उसके बाद आपको दिया है rent paid in advance three thousand. Adjustment किसके ऊपर है? रेंट पेड। देखो पेड मतलब पेमेंट साइड पे ऑफिस रेंट दिख रहा है मेरे को एक ही, इसी के ऊपर एडजस्टमेंट है। ऑफिस रेंट रेंट ही है ना, तो इसके ऊपर एडजस्टमेंट है। नेक्स्ट उसके बाद क्या है? ऑफिस रेंट के बाद है depreciate book at the rate fifteen percent, furniture at the rate ten percent. Books और फर्नीचर के ऊपर एडजस्टमेंट है। बाय डिफॉल्ट तो आपने इनर कॉलम में लिख ही लिया है, बट फिर भी हम अगर इधर बुक्स दिख रहा है तो उनको स्टार मार्क करते हैं, बुक्स को और फर्नीचर को। क्लियर है क्या? इतना स्टेप सबको क्लियर? अब ये हो जाने के बाद आपको क्या करना है? पोस्टिंग करना है। यहाँ पे पोस्टिंग करते समय सिंपल है, इनकम है तो इनकम, असेट है तो असेट, लायबिलिटीज है लायबिलिटीज और एक्सपेंस है तो एक्सपेंस में पोस्टिंग करना है। स्टार्ट करते हैं रिसिप्ट पेमेंट का पोस्टिंग। सबसे पहला बैलेंस इग्नोर मारेंगे। ट्यूशन फीस सर दो दो साल दिया, कंफ्यूज हो जाएंगे हम। मतलब वेरी गुड, जब भी दो साल तीन साल कुछ भी दिया है ना, जब भी दो साल तीन साल कुछ भी दिया है तो आप देखने का आपको रिसिप्ट पेमेंट कौन से साल के लिए दिया है। ये कौन से साल के लिए दिया था बताओ? टू थाउजेंड नाइनटीन। मतलब ये आपका क्या है? करंट ईयर है। जिस साल का आप हिसाब किताब कर रहे हो वो इस साल का किताब है। मतलब मेरा साल खत्म हो रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार उन्नीस को। जब साल खत्म हो रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च को, चालू होगा फर्स्ट अप्रैल दो हजार अठारह को। मतलब what is my current year? My current year is eighteen nineteen. तो सेवनटीन एटीन, अरे ये मतलब ये मेरा इनकम है सर, ये, ये तो पिछले साल का है। मतलब पिछले साल किसी का फीस बाकी था, वो इस साल रिसिप्ट हुआ। रिसिप्ट मतलब पैसा आया ना। ये कौन सा पैसा आया? पिछले साल का पैसा है। मतलब पिछले साल कुछ तो बाकी था, बाकी था, बाकी था। आप देख सकते हो पिछले साल ट्यूशन फीस रिसीवेबल था, बैलेंस शीट में दस हजार रुपया दिख रहा है आपको, ये कभी का है? आप बैलेंस शीट का डेट चेक करो क्या था, बैलेंस शीट का डेट क्या है, थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार अठारह। हमारा साल कभी चालू हो रहा है फर्स्ट अप्रैल दो हजार अठारह, मतलब पिछले साल बैलेंस शीट क्लोज हो गया था, तो उस साल अपने को दस हजार रुपया मिलने का बाकी था, बराबर है। इस साल क्या हुआ, उसी साल का पैसा मिला, रिसिप्ट हुआ, बट कितना, आठ हजार, जबकि मिलना कितना चाहिए था अपने को दस, मतलब जो मिला अभी भी उसमें कितना बाकी है दो हजार, तो भाई मिला वो तो लिखा दो, लेस रिसीव्ड कितना आठ हजार, जैसे आठ हजार रिसीव्ड तो बैलेंस कितना आ जाएगा, तो वो आठ हजार का पोस्टिंग समझा मैंने कैसे किया, ये आठ हजार का पोस्टिंग किधर जाएगा, इनकम में नहीं, जो बाकी था उसमें गया। अब बचा ये एक लाख, ये मेरे लिए क्या है, इनकम है, तो इनकम साइड पे जाऊंगा बाय क्या बात, ट्यूशन फीस कितना एक लाख। इनर कॉलम में क्यों लिख रहा हूं, एडजस्टमेंट है। अरे समझा, पक्का समझा? दो अमाउंट थे, दो में से एक इधर आ गया और एक आपने इनकम में लिखा, तो ये दोनों अमाउंट का क्लियर हो गया आपको। अब उसके बाद क्या है, फाइन कलेक्टेड कहां जाएगा, इनकम साइड पे, कोई एडजस्टमेंट नहीं, तो इनकम साइड पे जा रहा हूं बाय फाइन कलेक्टेड कितना, डायरेक्टली आउटर कॉलम में लिख देता हूं, कोई एडजस्टमेंट तो नहीं है, क्लियर। उसके बाद क्या है, उसके बाद चेक करो, उसके बाद क्या है आपको, एडमिशन फीस कहां जाएगा, आपने लिख के रखा है इनकम में, कोई एडजस्टमेंट है क्या उसके ऊपर, नहीं, बाय एडमिशन फीस कितना एडमिशन फीस, दस हजार, क्लियर है? अरे समझा पक्का। नेक्स्ट एडमिशन फीस के बाद क्या है बोलो जरा, एडमिशन फीस के बाद है टर्म फीस, कहां जाएगा, इनकम साइड पे, तो इनकम साइड पे जाएंगे और लिखेंगे बाय टर्म फीस, कितना है टर्म फीस बोलो, सेवन थाउजेंड। कोई एडजस्टमेंट था क्या, नहीं। नेक्स्ट उसके बाद क्या है, डोनेशन फॉर लाइब्रेरी, कहां जाएगा donation for library, liability side पे, लाइबिलिटी साइड पे जाएंगे डोनेशन, कितना है डोनेशन फॉर लाइब्रेरी, कोई एडजस्टमेंट नहीं है। अरे बात समझा क्या, पक्का समझा, समझ रहा है तेरे को सिद्धि, हाँ या नहीं? चलो सिद्धि आगे क्या दिया देखो जरा, उसके बाद आपको दिया डोनेशन फॉर लाइब्रेरी के बाद इंटरेस्ट ऑन बैंक डिपॉजिट, किधर जाएगा, इनकम साइड पे, तो इनकम साइड पे जाएंगे और लिख देंगे इनकम के ऊपर बाय क्या ये इंटरेस्ट ऑन बैंक डिपॉजिट, कितना है पांच हजार, क्लियर। हैंडराइटिंग थोड़ा एडजस्ट करना, फर्स्ट टाइम लिख रहा बोर्ड पे, मेरे को भी इतना एक्सपीरियंस नहीं है, बट समझ लो खाली पोस्टिंग बराबर से, क्लियर है। बढ़ते आगे, उसके बाद क्या है, इंटरेस्ट हो गया, गवर्नमेंट ग्रांट्स ब्रैकेट में रेवेन्यू। सर अगर रेवेन्यू नहीं दिया रहता तो क्या करते, लायबिलिटीज, क्योंकि जो भी रिसिप्ट होगा वो किसी काम के लिए हुआ रहेगा या तो इनकम होगा। तो अगर गवर्नमेंट ग्रांट्स में कुछ नहीं बोला रहता और रिसिप्ट साइड पे होता वो आपकी लायबिलिटीज बन जाती। इधर रेवेन्यू वर्ड दिया मतलब इनकम, रेवेन्यू नहीं दिया मतलब कहां जाएगा कनल, लायबिलिटी साइड पे। क्लियर है क्या सैयद आप लोग को? चलिए बढ़ते, तो यहां पे आ जाएंगे और लायबिलिटी साइड पे लिख, सॉरी इनकम साइड पे बाय गवर्नमेंट ग्रांट्स कितना है, कितना, दो लाख। क्लियर हुआ पक्का? नेक्स्ट उसके बाद क्या है सर, हो गया रिसिप्ट साइड तो डन, पेमेंट साइड पे पहला क्या है, सैलरी टू टीचर, और स्टार मार्क भी किया है मतलब एडजस्टमेंट है, तो एडजस्टमेंट साइड पे टू सैलरी कितना है सैलरी, वन लाख एटी थाउजेंड। क्लियर, ये समझा? उसके बाद क्या है देख जरा, उसके बाद दिया है सैलरी टू ऑफिस स्टाफ, लेकिन इसके ऊपर एडजस्टमेंट नहीं है, डायरेक्टली आउटर कॉलम में चले जाएगा। अब इसके नीचे जगह छोड़ देता हूं और फिर लिखता हूं to salary to office staff, बराबर है, कितना है, थर्टी थाउजेंड। ओके, पक्का समझ रहा है? नेक्स्ट उसके बाद क्या है देखते, उसके बाद दिया है बुक्स। बुक्स कहाँ जाएगा, असेट साइड पे। हमने बुक्स लिखा है क्या? हाँ, मतलब इसके अंदर अपने को ऐड करना पड़ेगा, ऐड परचेस। कितने का परचेस किया बोलो, पंद्रह हजार, तो भाई पंद्रह हजार ऐड कर। समझाइए, इसमें कुछ भी डाउट? हंड्रेड परसेंट क्लियर है यहां तक, हाँ या नहीं? चलिए ठीक है। बुक्स के बाद क्या है देखो जरा, उसके बाद दिया है प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी, कहां जाएगा, एक्सपेंस साइड पे, तो टू प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी केटलो फाइव थाउजेंड। नेक्स्ट उसके बाद क्या है, उसके बाद है आपको एनुअल गैदरिंग एक्सपेंस, कहां जाएगा एनुअल गैदरिंग एक्सपेंस? एक्सपेंस आपने लिख के रखा है, तो टू एनुअल गैदरिंग एक्सपेंस केटलो दस हजार। नेक्स्ट उसके बाद क्या है, उसके बाद है ऑफिस रेंट, कोई एडजस्टमेंट? हाँ सर, रेंट के ऊपर एडजस्टमेंट है, तो टू ऑफिस रेंट कितना है, सोलह हजार, इनर कॉलम में क्योंकि एडजस्टमेंट है। क्लियर है यहां तक? नेक्स्ट उसके बाद क्या है, स्पोर्ट्स एक्सपेंसेस, कहां जाएगा स्पोर्ट्स एक्सपेंसेस? पेमेंट साइड पे ही, सॉरी एक्सपेंस साइड पे, टू स्पोर्ट्स एक्सपेंस कितना है sports expense? Directly outer column, बराबर है। नेक्स्ट उसके बाद क्या है बोलो? फर्नीचर कहां जाएगा? असेट। और बैलेंस कहां जाएगा? असेट। तो दोनों असेट साइड पे जाएगा। फर्नीचर के अंदर ऐड करना पड़ेगा, ऐड परचेज। कितने का परचेज किया है? पचास हजार। और बैलेंस कैश का और इसका दिया हुआ है तुमको, cash in hand, cash at bank. Cash in hand का बैलेंस आठ हजार और इसका बारह हजार, टोटल बीस हजार। डन। क्या रिपेयर्स क्या स्किप हो गया क्या? कौन सा? अच्छा रिपेयरिंग पंद्रह हजार है ना, ठीक है। टू रिपेयर्स कितना है रिपेयर्स? पंद्रह हजार, ठीक है। डन यहां तक पक्का हंड्रेड परसेंट। इसमें किसी को भी डाउट है क्या? वैसे तेरे को डाउट है क्या इसमें? जितना मैंने किया इसमें कुछ डाउट है? पहला स्टेप क्या किया था भाई? कैपिटल फंड, ये तो समझ में आया। फिर बैलेंस शीट अगर क्वेश्चन में दिया है तो सेम कॉपी पेस्ट किया इनर कॉलम में, ये समझा। तीसरा मार्किंग किया। चौथा स्टार मार्क करके मार्किंग की हुई चीज को अपने जगह पे जाके लिखा है, खाली स्टार मार्क किया है तो अंदर के कॉलम में, नहीं तो आउटर कॉलम। इतना सबको क्लियर हंड्रेड परसेंट यहां तक। अब क्या करना है, अब आपको एडजस्टमेंट रीड करना है और नॉर्मल एडजस्टमेंट दो इफेक्ट देना, एक डेबिट और एक क्रेडिट। जिसमें सबसे पहला एडजस्टमेंट है tuition fees are outstanding for the current year. इस साल के लिए ट्यूशन फीस कितना बाकी है वो दिया है, कितना बाकी है? पांच हजार। Outstanding add prepaid less, outstanding add prepaid less, outstanding add prepaid less. तो भैया ट्यूशन फीस में ऐड करना पड़ेगा, ऐड आउटस्टैंडिंग ट्यूशन फीस कितना? पांच हजार। जैसे ही लिखा सिद्धि बोली सर ये तो एडजस्टमेंट है, every adjustment have two effect, one debit one credit, one debit one credit. Credit side पे ऐड किया क्रेडिट इफेक्ट, क्रेडिट साइड पे ऐड किया क्रेडिट। अब दूसरा इफेक्ट कौन सा देने का है? डेबिट। ध्यान से सुनो, ये इनकम है, क्या है? इनकम है। इनकम मिलने का बाकी है, मिलने का बाकी मतलब मिलने वाला है। Anything receivable is my asset. आपके दिमाग में आउटस्टैंडिंग मतलब लायबिलिटीज है अब तक, बट यहाँ पे आउटस्टैंडिंग आपका इनकम आउटस्टैंडिंग है, इसलिए वो आपका असेट पे जाएगा, लायबिलिटीज पे नहीं। नहीं तो फाइनल अकाउंट जैसा करते हो, अरे आउटस्टैंडिंग अपना लायबिलिटी होता है, लायबिलिटी पे नहीं। जरा ध्यान से सुनो, समझो क्या आउटस्टैंडिंग है।
इनकम बाकी है, इनकम मिलने का बाकी है ना, पे थोड़ी करना है। ट्यूशन फीस बाकी है मतलब मिलने वाला है। Anything receivable is my asset, asset side पे देखो पिछले साल 2000 बाकी था और इस साल कितना बाकी है, 5000। अभी ये नेक्स्ट ईयर के बैलेंस शीट में जाएगा, अगर सामने वाला पैसा देता है तो, अगर 3 डेट आ गया 17 18 18 19 19 20, तो 17 18 मतलब ये वाला पैसा देगा वो, 18 19 मतलब ये वाला पैसा देगा, और 19 और 20 जो रहेगा वो आपका करंट ईयर का रहेगा। ऐसे आपका फॉरवर्ड होते रहता है, समझा? तो अगर 3 डेट आया मतलब वो ऐसा डेट रहेगा, बैठा दिमाग में। अब यहाँ पे आप क्या लिखोगे, ट्यूशन फीस आउटस्टैंडिंग, तो आउटस्टैंडिंग ट्यूशन फीस कितना, 5000। इसमें कुछ डाउट? एडजस्टमेंट क्लियर हुआ पक्का? मोरे मोरे उसके बाद क्या दिया एडजस्टमेंट देखते हैं। उसके बाद दिया सैलरी टू टीचर आउटस्टैंडिंग। अरे सैलरी टू टीचर आउटस्टैंडिंग बोला है, outstanding at prepaid less, outstanding at prepaid less, outstanding at prepaid less. क्या आउटस्टैंडिंग है? सैलरी। तो सैलरी में ऐड आउटस्टैंडिंग सैलरी, कितना आउटस्टैंडिंग है, कितना, 15,000। पर ये तो एडजस्टमेंट है, every adjustment have two effect, one debit one credit, one debit one credit. Debit side पे ऐड किया डेबिट इफेक्ट, डेबिट साइड पे ऐड किया डेबिट इफेक्ट, दूसरा इफेक्ट क्रेडिट। अब बताओ किधर जाएगा, क्यों? क्योंकि ये देने का बाकी है। फर्क समझा क्या? वो मिलने का बाकी था इसलिए असेट, ये देने का बाकी है मतलब लायबिलिटी। तो लायबिलिटी साइड पे आउटस्टैंडिंग सैलरी कितना बाकी है, 15,000। कनन समझा क्या? पक्का? नेक्स्ट कनन, उसके बाद क्या एडजस्टमेंट दिया है जरा देखते हैं। Rent paid in advance, advance बोले तो prepaid, outstanding at prepaid less, outstanding at prepaid less, outstanding at prepaid less. तो भैया प्रीपेड है, लेस करो क्या, रेंट। तो प्रीपेड रेंट कितना प्रीपेड है, 3,000, बराबर है सर। ये तो एडजस्टमेंट है। Every adjustment have two effect, one debit one credit, one debit one credit. Debit side पे माइनस किया क्रेडिट इफेक्ट, डेबिट साइड पे माइनस किया क्रेडिट, दूसरा इफेक्ट देने का डेबिट। रेंट एडवांस में भर दिया है, बेनिफिट मिलने वाला है। And receive is my asset, asset side पे जाएंगे और लिख देंगे प्रीपेड रेंट कितना, 3,000। अरे बात समझा क्या? पक्का समझा है? 100% समझा है? हाँ, बढ़ते आगे, उसके बाद क्या दिया एडजस्टमेंट चेक करते हैं।
Depreciate book at the rate 15% and furniture at the rate 10%। अब देखो ऐसा एडजस्टमेंट आपने ऑलरेडी किया हुआ है फाइनल अकाउंट के अंदर, और अभी तक भी मैंने आपको कुछ नया बताया भी नहीं है। एनपीओ के अंदर भी आपने कुछ नया नहीं किया, क्या था, खाली रिसिप्ट पेमेंट का पोस्टिंग बराबर समझना था। अब आते हैं वर्किंग की तरफ, depreciate building and depreciate furniture, बराबर है। चलिए ठीक है, देखते हैं डेप्रिसिएशन कैसे सॉल्व होगा। कोई भी एक ले लेता ना, क्या है इसके अंदर। चलिए पहला तो मैं स्टार्ट करता हूं फर्नीचर से। फर्नीचर ओपनिंग में कितना था देखो जरा, चालीस हजार, ओपनिंग में चालीस हजार था। फिर हमने ऐड किया परचेज, कितने का परचेज ऐड किया, पचास हजार। तो आज जाके क्लोजिंग में मेरे पास नब्बे हजार का क्या है, फर्नीचर। आपने ऐसा सेम फाइनल अकाउंट किया है, सेम टू सेम। अब एडजस्टमेंट क्या दिया है जरा देखते हैं, फर्नीचर पे कितना परसेंट डेप्रिशिएट, डेप्रिशिएट बुक पे कितना है फिफ्टीन, फर्नीचर पे कितना है टेन परसेंट। ठीक है, चलिए ठीक है, फर्नीचर पे आते हैं। इसका कोई डेट दिया है कि देखो जरा क्वेश्चन में। हाँ सर, क्वेश्चन में डेट दिया है कि हमने फर्नीचर कब परचेज किया था। फर्नीचर हमने परचेज किया है फर्स्ट जुलाई दो हज़ार अठारह को। आपका करंट ईयर है अप्रैल दो हज़ार अठारह से मार्च दो हज़ार उन्नीस। आपने खरीदा कब है, जुलाई दो हज़ार अठारह, आपके साल में ही खरीदा है ना, जुलाई में खरीदा, तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब, मार्च, कितना महीना हुआ? मतलब इस पचास हजार को हमने कितना महीना यूज किया है, नाइन मंथ्स। और जो पहले वाला है ये, ये तो पहले से अपने पास है, मतलब ये अप्रैल से है, इसको आपने कितना महीना यूज किया, बारह महीना, बट इसे आपने कितना महीना यूज किया। तो जब डेप्रिसिएशन प्रोवाइड करोगे तो इस पे पूरे साल का करोगे और इस पे नाइन मंथ्स का करोगे। बात समझा क्या, हाँ या नहीं? कितना परसेंट डेप्रिसिएशन बोला है देखो, टेन परसेंट बोला है, तो टेन परसेंट इसका आ जाएगा चार हजार पूरे साल का। टेन परसेंट एक जीरो कम करोगे ना, टेन परसेंट पूरे साल का पांच हजार, पूरे साल का पांच, तो आधे साल का ढाई और उसके भी आधे साल का साढ़े बारह। मतलब यहां पे फिफ्टी थाउजेंड का अगर मैं परसेंटेज निकालू तो बारह महीने के लिए पांच हजार, छह महीने के लिए ढाई हजार और थ्री मंथ्स के लिए वन टू फाइव जीरो। तो नाइन मंथ्स के लिए कितना, थ्री सेवन फाइव जीरो, तो ऐड थ्री सेवन फाइव जीरो, टोटल, टोटल आपको आ जाएगा सेवन सेवन फाइव जीरो।
आया नहीं? तो यहाँ पे आएगा सेवन सेवन फाइव जीरो। तो हमारा डेप्रिसिएशन कितना है? Seven seven five. Done with this, simple था ये, इसमें कुछ डाउट? सबको क्लियर? तो भाई डेप्रिसिएशन था सेवन सेवन फाइव जीरो, हम लिखते हैं डेप्रिसिएशन मतलब असेट का वैल्यू कम, तो less depreciation at the rate ten percent कितना? सेवन सेवन फाइव जीरो। अरे बात समझा सर, असेट का वैल्यू कम हो रहा है तो to depreciation on furniture seven seven five zero. Any doubt in this? Hundred percent clear है। बढ़ेंगे नेक्स्ट, उसके बाद कितना परसेंट फर्नीचर पे, सॉरी बुक पे कितना बोला है? फिफ्टीन परसेंट। अब बुक का भी सेम हिसाब है, बुक में ओपनिंग वैल्यू कितना है देखो, तो बुक का ओपनिंग वैल्यू है ट्वेंटी टू थाउजेंड, बराबर है। फिर आपने परचेज किया, कितने का परचेज किया आपने देखो जरा, पंद्रह हजार। तो जाके क्लोजिंग में आपके पास कितना वैल्यू बचा है? थर्टी सेवन। ओपनिंग मतलब साल भर यूज किया है, मतलब इसे हमने ओपनिंग वाले को कितना महीना यूज किया है? ओपनिंग वाले को हमने बारह महीना यूज किया है। इसे कब यूज किया है? तो इसे हमने परचेज किया था बुक को फर्स्ट जैन टू थाउजेंड नाइनटीन, जनवरी फरवरी मार्च, मतलब इसको कितना महीना यूज किया हमने? थ्री मंथ्स। अरे बात समझा? तो इस पे पंद्रह परसेंट कितना आएगा? तो टेन परसेंट दो हजार दो सौ, टेन परसेंट दो हजार दो सौ और फाइव परसेंट एक हजार एक सौ, दो हजार दो सौ प्लस एक हजार एक सौ, तीन हजार तीन सौ। ये सिंपल था, जो कैलकुलेशन है वो इधर है और इस सब में इंपॉर्टेंट कैलकुलेशन ही है, कुछ नहीं था, खाली ये डेप्रिसिएशन समझ आता। ये एडजस्टमेंट फाइनल अकाउंट में भी आ सकता है, ये एडजस्टमेंट एडमिशन में भी आ सकता है, ये एडजस्ट सारे कोई भी टॉपिक में आ सकता है। समझ में आया? कंसेप्ट हर बार यही रहेगा, कितना महीना यूज किया उतने महीने का डेप्रिसिएशन। तो अब इस पे मैं कैलकुलेट करने वाला थ्री मंथ्स का, जरा ध्यान देना। थ्री मंथ्स का कैलकुलेशन कैसे करेंगे? टेन परसेंट कैलकुलेट कराओ, टेन परसेंट कितना आएगा इसका? टेन परसेंट पंद्रह सौ, बराबर है, एंड फाइव परसेंट पंद्रह सौ का आधा साढ़े सात सौ, अरे बराबर। तो टोटल पंद्रह परसेंट कितना हो गया? Two two five zero. Agree यहां तक? इसमें किसी को डाउट? चलिए ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, ये टू टू फाइव जीरो कितने मंथ्स के लिए? बारह महीने के लिए, दो हजार दो सौ पचास, बराबर। कितने मंथ्स का है? बारह महीने का। मैं कैलकुलेट कर रहा हूं छह मंथ के लिए। कैसे कैलकुलेट करूंगा? हाफ कर दूंगा। दो हजार का आधा एक हजार, दो सौ का आधा एक सौ, पचास का आधा पच्चीस, तो यहां पे आएगा एक हजार एक सौ पच्चीस।
मुझे कितने मंथ्स के लिए चाहिए? थ्री मंथ्स, तो इसका भी आधा करना पड़ेगा। तो अभी थ्री मंथ्स का कैलकुलेशन, हजार का आधा, सौ का आधा, पच्चीस का आधा, साढ़े बारह, पॉइंट में ही आएगा। क्लियर है? तो 550 और 60, तो 562.5। अरे समझा? क्लियर है यहां तक? कितने मंथ्स का चाहिए था? थ्री मंथ्स का, तो थ्री मंथ्स का भी अब पॉइंट है तो इसे राउंड ऑफ कर देता हूं। 562.5 तो 563 कर सकता हूं, ठीक है। दोनों को प्लस करेंगे तो टोटल 3863। डेप्रिसिएशन समझ में आया? समझा? तो डायरेक्टली 37 का 15% नहीं निकालना, मिस्टेक हो जाएगा। ओके, तो अब यहाँ पे डेप्रिसिएशन मतलब असेट का वैल्यू कम करना है, असेट का वैल्यू कम है तो असेट में से माइनस कर रहा हूं, लेस डेप्रिसिएशन 3863। बात समझा? असेट का वैल्यू कम है तो नुकसान है, तो to depreciation on books 3863। Understood? समझा ये? ऐसा कोई जिसको नहीं समझा? आज क्लोजिंग नहीं कर रहा हूं, लेकिन आज ये जो कंसेप्ट है वो क्लियर कर लो, बिकॉज क्या, क्या मालूम है टॉपिक अगर आपको बैठ गया दिमाग में, 12 मार्क फिर फिक्स हो जाते हैं। 12 मार्क फाइनल अकाउंट, 12 मार्क का एनपीओ, 24 मार्क होता है, तो आप 80 के आसपास पहुंचने का लेवल बढ़ा रहे, ठीक है, पक्का। होपफुली आपको वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching the video.